स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 11 के रसायन विज्ञान अभ्यास चार में आज हम लोग पढ़ेंगे हाइड्रोजन बंध क्या होता है, हाइड्रोजन बंध कितने प्रकार के होते हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो हाइड्रोजन बंध क्या होता है, तो याद रखिएगा कि एक प्रबल जो होता है ऋण विद्युतीय परमाणु से जुड़े हाइड्रोजन परमाणु से दूसरे प्रबल ऋण विद्युतीय परमाणु के साथ अपेक्षाकृत तीक्ष्ण बंध बनाते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। तो अब हाइड्रोजन बंध का जो है यहाँ पर परिभाषा लिख लीजिए कि एक, एक प्रबल ऋण, मतलब प्रबल मतलब शक्तिशाली, एक प्रबल ऋण विद्युतीय, एक प्रबल ऋण विद्युतीय परमाणु से, परमाणु से जुड़े, एक परमाणु से क्या जुड़े हाइड्रोजन, हाइड्रोजन परमाणु, हाइड्रोजन परमाणु दूसरे, दूसरे प्रबल, दूसरे प्रबल विद्युतीय, विद्युतीय परमाणु के साथ, परमाणु के साथ, के साथ अपेक्षाकृत, अपेक्षाकृत कृत तीक्ष्ण बंध, तीक्ष्ण बंध बनाते हैं, तीक्ष्ण बंध बनाने की प्रवृत्ति होती है, तीक्ष्ण बंध बनाने, बनाने की प्रवृत्ति होती है, प्रवृत्ति होती है, होती हैं। इस तीक्ष्ण बंध को क्या कहेंगे, इस तीक्ष्ण बंध को क्या कहा जाता है, हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। इस तीक्ष्ण बंध को, को हाइड्रोजन बंध कहा जाता है, हाइड्रोजन बंध कहा जाता है।
हाइड्रोजन बंध कहलाते भी लिख सकते हैं, हाइड्रोजन बंध कहलाते हैं। तो अब यहाँ समझेंगे ये परिभाषा का मतलब, मतलब एक प्रबल ऋण विद्युतीय परमाणु से जुड़े हाइड्रोजन परमाणु, मतलब उसमें हाइड्रोजन भी रहना चाहिए, हाइड्रोजन परमाणु दूसरे प्रबल विद्युतीय परमाणु के साथ अपेक्षाकृत तीक्ष्ण बंध बनाने की जो प्रवृत्ति होती है, इस तीक्ष्ण बंध को ही क्या कहा जाता है, हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। और याद रखिएगा हाइड्रोजन बंध को कटी लाइन से प्रदर्शित करते हैं, किससे, कटी लाइन से प्रदर्शित किया जाता है। तो यहाँ लिखेंगे अब हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बंध को, हाइड्रोजन बंध को कटी लाइन, क्या लिखेंगे आपका, कटी लाइन। अब कटी लाइन मतलब कैसा लाइन रहता है, तो कटी लाइन जो रहेगा, अब यहाँ पे जो है कटी लाइन से मतलब ये कटा हुआ है पूरा आपका मिला नहीं, कटी लाइन से क्या होती है, प्रदर्शित करते हैं, कटी लाइन से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। किस लाइन से, कटी लाइन से क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ पे कैसे बंध बनेगा तो थोड़ा सा देख लेंगे। जैसे यहाँ सी एल, सी एल और यह है हाइड्रोजन, तो यहाँ पे हाइड्रोजन के ऊपर तो आप लोग जानते हैं प्लस होता है और सी एल के ऊपर क्या होता है, माइनस होता है। और यहाँ से लेकर के ऐसे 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 जो बना हुआ है और ये डॉट डॉट करके और यहाँ लिखें सी एल और यहाँ लिखेंगे सी एल के ऊपर क्या होता है, माइनस होता है। तो मतलब यह क्लोरीन और हाइड्रोजन के द्वारा जो यहाँ बंध बन रहा है और बीच में जो कटी लाइन दिखाई दे रहा है, तो इससे आपको कटी लाइन से क्या पता चल रहा है कि मतलब यहाँ हाइड्रोजन बंध बन रहा है। कौन सा बंध बन रहा है, हाइड्रोजन बंध बन रहा है। तो जहाँ भी ऐसे आपको लाइन दिखाई देगा कटी लाइन, तो समझ जाइएगा यहाँ पे कौन सा बंध बन रहा है, हाइड्रोजन। और एच के ऊपर प्लस जो है ये बना हुआ डेल है, मतलब ये डेल इसको कहा जाएगा। मतलब ये प्लस क्यों बना है, तो मतलब हाइड्रोजन जो है इलेक्ट्रॉन को दाता, मतलब इलेक्ट्रॉन को देता है, इसलिए यहाँ प्लस बना है। और क्लोरीन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन को लेता है, इसलिए यहाँ पे क्या बना है, माइनस बना हुआ है। अगर हम लोग जल के अणु में हाइड्रोजन बंध बनाना है तो कैसे बनेगा, तो अब यहाँ लिख लेंगे कि जल, जल के अणु, जल के अणु में हाइड्रोजन बंध। अब यहाँ जल के अणु में जो है हाइड्रोजन बंध कैसे बनता है, तो अब हाइड्रोजन बंध बनाना आपको सिखा दे रहे हैं। तो यहाँ सबसे पहले जानकारी रखेंगे कि जल का सूत्र क्या होता है, एच टू ओ होता है। तो एच टू ओ जो होता है तो यहाँ से बनेगा आपका, यहाँ से कटी लाइन जो रहेगा ये कटी लाइन हो जाएगा, यहाँ ओ हो जाएगा और यहाँ एच हो जाएगा और यहाँ जो है एच हो जाएगा।
पुनः अगर बनाना चाहेंगे तो और यहाँ से लेकर के डॉट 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 करके फिर यहाँ क्या लिखेंगे, ओ लिखेंगे, फिर यहाँ एच लिखेंगे और यहाँ क्या लिखेंगे, एच। यहाँ क्यों दो बार एच लिख रहे हैं, क्योंकि जल, जल में आपका सूत्र एच टू होता है, मतलब एच दो होता है। पुनः अगर और बनाना चाहते हैं, ऐसे बनाना चाहेंगे, पुनः यहाँ पे ओ लिखेंगे और यहाँ एच लिखेंगे, नीचे की तरफ जो है एच लिखेंगे। ऐसे और भी ऐसे बनाते जा सकते हैं। और अगर बनाना चाहते हैं तो क्या लिखेंगे, ओ लिखेंगे और यहाँ क्या लिखेंगे, एच लिखेंगे और नीचे क्या लिखेंगे, एच लिखेंगे। तो यह हाइड्रोजन बंध जो है बन रहा है। अब यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोजन के ऊपर क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस जो है इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और यहाँ पे जो है माइनस हो जाएगा और यहाँ पे क्या होता है, प्लस होता है। मतलब ये इलेक्ट्रॉन देता है और ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। इसी तरह यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, डेल प्लस हो जाएगा और यहाँ डेल प्लस हो जाएगा और यहाँ माइनस डेल जो है माइनस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर भी इसी प्रकार बना लेंगे। यहाँ क्या बनेगा, प्लस डेल हो जाएगा, यहाँ प्लस डेल हो जाएगा और यहाँ क्या होगा, माइनस डेल हो जाएगा। मतलब ये इलेक्ट्रॉन देता है और ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है। तो यहाँ पर प्लस आप लोग डेल बना लीजिएगा और यहाँ माइनस जो है डेल बना लीजिएगा। डेल जो है थोड़ा सा आठ के आकार जैसे है, जो आठ जैसे बनाते हैं ना, उसी प्रकार आपको बनाना है। तो जल के अणु में हाइड्रोजन बंध आप लोग समझ लिए होंगे कैसे यह बना है। अगर पूछा जाए हाइड्रोजन बंध कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ लिख लीजिए हाइड्रोजन बंध के प्रकार। तो हाइड्रोजन बंध जो होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं, हाइड्रोजन बंध के प्रकार। और इसके आगे लिखेंगे अब हाइड्रोजन बंध जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। तो इसके नीचे लिख लेंगे यहाँ पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बंध दो प्रकार के होते हैं। कि, कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। तो पहला का नाम क्या है, पहला का नाम क्या है और दूसरा का नाम क्या है। तो यहाँ पहला का पहले नाम लिखेंगे और यहाँ दूसरा का नाम लिखेंगे। तो पहला का नाम है अंतरा अणुक हाइड्रोजन, लिखेंगे आपके यहाँ अंतरा, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध, हाइड्रोजन बंध। क्या नाम है, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध। दूसरे का नाम है अंतः, अंतः, अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध। मतलब हाइड्रोजन बंध जो होता है वह दो प्रकार का होता है। पहला का नाम क्या बताए हैं, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध, और दूसरा का नाम है अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध। अब हम लोग पढ़ेंगे अंतरा हाइड्रोजन, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध, अणुक हाइड्रोजन बंध।
अब अंतरा हाइड्रोजन बंध, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध क्या होता है? अगर अंतरा हाइड्रोजन बंध का आपका परिभाषा याद है तो अंतः जो अणु का हाइड्रोजन बंध का भी परिभाषा आपको क्या होगा, याद हो जाएगा। बस थोड़ा सा परिभाषा में क्या है, बदलाव है। तो यहाँ पे अंतरा अणुक मतलब बोला जाएगा कि यहाँ जब दो या दो से अधिक अणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉन बंध बनते हैं उसे अंतरा अणु कहा जाता है। और एक ही, एक ही अणु के भीतर, मतलब इसमें दो या दो से अधिक ले सकते हैं, लेकिन अंतः में जो है एक ही अणु के भीतर बनेगा। तो यहाँ लिखेंगे जब, जब दो या दो से अधिक, दो या क्या लिखेंगे, दो से अधिक, दो या दो से अधिक, अधिक अणुओं के मध्य, दो या दो से अधिक अणुओं के मध्य क्या हो, मध्य क्या हो, इलेक्ट्रॉन बंध बनते हों, इलेक्ट्रॉन बंध बनते हों, इलेक्ट्रॉन बंध बनते हों, बनते हैं, इलेक्ट्रॉन बंध बनते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें अंतरा हाइड्रोजन, अंतरा अणुक हाइड्रोजन, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध कहा जाता है, हाइड्रोजन बंध कहा जाता है या कहते हैं। क्या है इसका उत्तर? जब दो या दो से अधिक, मतलब कम से कम जो है दो है और दो से अधिक भी किया जा सकता है, दो से अधिक अणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉन बंध बनते हैं, उन्हें अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। जैसे आपको यहाँ याद रखिएगा कि कौन-कौन से इसमें ऐसा क्रिया होता है, मतलब बंध बनता है, तो एच, एच एफ में बनता है, एच टू ओ में बनता है, और यहाँ पे है एन एच थ्री में, मतलब अमोनिया में बनता है। आदि में लिख सकते हैं यहाँ पर आदि में क्या बनता है, अंतरा अणुक हाइड्रोजन, तो आदि में हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है दूसरा हमारा क्या था, अंतः अणुक हाइड्रोजन। अब यहाँ लिखेंगे अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध, परिभाषा अब इसका लिखेंगे। तो इसका जो परिभाषा क्या होगा, बस थोड़ा सा ध्यान देंगे आपको परिभाषा। यहाँ दो या दो से अधिक बोले हैं, अब इसमें दो या दो से अधिक नहीं बोलेंगे, इसमें एक ही अणु के भीतर, तो ये लिखें यहाँ पर एक ही, एक ही अणु के भीतर, अणु के भीतर, भीतर जो, जो हाइड्रोजन बंध बनता है, जो क्या होता है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बंध बनता है, बंध बनता है, बंध बनता है उसे उसे अंतः अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध कहते हैं। अंतः अणुक क्या कहते हैं? हाइड्रोजन बंध कहते हैं, हाइड्रोजन बंध कहते हैं। तो परिभाषा तो है जो है समझ में आ रहा होगा। पहले में क्या था कि जब दो या दो से अधिक अणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉन, यहाँ इलेक्ट्रॉन बंध नहीं रहेगा, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, हाइड्रोजन बंध। यहाँ पे जो है आप सभी विद्यार्थी हाइड्रोजन बंध बना लीजिएगा। हाइड्रोजन बंध, कौन बंध? हाइड्रोजन बंध बनते हैं। कौन सा बंध? हाइड्रोजन बंध बनते हैं, उन्हें अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध कहते हैं। और इसमें क्या कहेंगे कि एक ही अणु के भीतर जो हाइड्रोजन बंध बनता है उसे अंतः हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। उदाहरण में जैसे में आप इसको याद रख लीजिएगा, जैसे, जैसे किसमें बनता है, ओ, ओ जो है नाइट्रोफिनाल में बनता है, ओ नाइट्रोफिनाल में बनता है। आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे नाइट्रोफिनाल क्या होता है। तो नाइट्रोफिनाल में जो होता है अंतः अणु का हाइड्रोजन बंध बनता है। तो समझ में आ गया होगा कि हाइड्रोजन बंध कैसे बना और जो है हाइड्रोजन बंध कितने प्रकार के होते हैं। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो अब मिलते हैं हम अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।